रुक करेंगे इस बीच आ रही बड़ी खबर की ओर। आपको बता दें, बड़ी खबर हिमाचल से आ रही है। आपको बता दें, हिमाचल CONGRESS कमेटी की कार्यकारिणी हुई भंग। ये इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, KULDEEP_RATHORE ने किया फैसले का स्वागत। हिमाचल से आ रही है इस वक्त की बड़ी खबर, CONGRESS प्रदेश अध्यक्ष KULDEEP_RATHORE का बयान भी इस बीच सामने आया है। अपने बयान में उन्होंने कहा कि अध्यक्ष बनने के बाद नहीं मिला टीम बनाने का मौका, लेकिन अब यह मौका मिला है। कार्यकारिणी में सही सदस्यों का चुनाव जो है वो किया जाएगा। तो फिलहाल आपको बता दें बड़ी खबर, लोकसभा चुनाव में कुछ कमियां रही और उन कमियों को अब दूर किया जाएगा। पचास सीट पर कम अंतर से हार हुई है और ये इस बात की तस्दीक करता है। तो हिमाचल CONGRESS कमेटी की कार्यकारिणी भंग हुई है। बता दें KULDEEP_RATHORE ने फैसले का स्वागत किया है और JANTA TV संवाददाता विकास शर्मा ने KULDEEP_RATHORE से खास बातचीत की है इस बाबत। आइए सुनते हैं क्या कुछ कहा उन्होंने।
HIMACHALPARDESH CONGRESS कमेटी में बड़ा बदलाव हुआ है और सभी कार्यकारिणी जो स्टेट की हैं उनको भंग कर दिया गया है। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं HIMACHAL PRADESH के अध्यक्ष, CONGRESS कमेटी के अध्यक्ष कुलदीप सिंह राठौर। राठौर जी, स्वागत है आपका JANTA TV में।
जी धन्यवाद।
आ, क्या देखते हैं अब आप, आप CONGRESS कमेटी की जितनी कार्यकारिणी थी सबको भंग कर दिया गया है, आखिर क्यों ये फैसला लिया गया, इसका फ़ायदा क्या हुआ?
देखिए, ये पार्टी आला कमान का विशेष अधिकार है। हमारी अध्यक्ष ने ज़रूरत समझी कि हिमाचल की जो इकाइयाँ हैं उनको भंग किया जाए। उन्होंने इकाइयाँ भंग करने का पिछले कल आदेश जारी किया। हम इसका स्वागत करते हैं। आने वाले समय में जो पुनर्गठन होगा उसमें हम बड़ी मजबूती से जो है संगठन में ठीक लोगों को शामिल करेंगे और पुराने लोग जिन्होंने संगठन में काम किया उनको भी रखेंगे और ऐसे लोगों को तरजीह देंगे जो आने वाले समय में संघर्ष कर सकते हैं। तीन वर्ष जो HIMACHAL PRADESH में भारतीय जनता पार्टी का शासन है, इस सरकार से लड़ाई लड़ने की क्षमता रखते हों, ऐसे लोगों को लेके जो है फिर से पुनर्गठन होगा।
कारण क्या मानते हैं सर, क्या कारण रहा, रहा होगा जो इतना बड़ा फैसला लिया गया, सभी चीज़ों को एक साथ ही भंग कर दिया गया, चाहे वो अगर ज़िले स्तर की बात करें, ब्लॉक स्तर की बात करें, एग्जीक्यूटिव कमेटी की अगर बात करें, तो क्या कारण क्या मानते हैं?
मुझे लगता है कि पार्टी आला कमान HIMACHAL PRADESH में संगठन को और बेहतर अवस्था में देखना चाहती है, तो इसलिए ये फैसला लिया। मैंने पहले कहा कि जो ये फैसला है ये स्वागत योग्य है, इससे पार्टी को फ़ायदा ही होगा।
लेकिन कहा यह भी जा रहा है, जो चर्चा है वो ये भी है कि अब गुटबाजी जो है जिसके चलते कई चुनाव आप हार गए। अगर उपचुनाव की बात करें तो बहुत बुरी हार जो है वहाँ हुई है, धर्मशाला में तो आप अपनी जमानत जो है वो भी नहीं बचा पाए। क्या कारण मानते हैं गुटबाजी हावी हुई है?
देखिए, आज CONGRESS पार्टी हिमाचल में संगठित है। लोकसभा का चुनाव हमने संगठित होकर लड़ा, लेकिन पूरे देश में जो है राष्ट्रवाद का मुद्दा हावी था, जो है मोदी साहब की जीत हुई। लेकिन आज जो है हालात देश और प्रदेश में जो है लगातार बदल रहे हैं। जिस ढंग से CONGRESS पार्टी ने HIMACHALPARDESH में फिर से अपने आप को स्थापित किया, अभी आपने देखा होगा कि पिछले दिनों पूरे हिमाचल में हमने जिला स्तर पे धरने प्रदर्शनों का आयोजन किया। जो देश में आर्थिक मंदी, भ्रष्टाचार और बेरोज़गारी को लेकर हमने ये प्रदर्शन किए। जितनी भारी संख्या में CONGRESS पार्टी के कार्यकर्ता सड़कों में निकल के आए, आप स्वयं इस बात के साक्षी हैं। तो ये लग रहा है कि CONGRESS पार्टी जो है संघर्ष के लिए जो है पूरी तरह से तैयार है। और रही उपचुनाव की बात, ये ठीक है कि धर्मशाला में हमारी हार हुई, उसका सबसे बड़ा कारण ये रहा कि हमारे जो स्थापित नेता थे वहाँ से जो मंत्री रहे वो उन्होंने ऐन समय पे सेहत का हवाला दे के चुनाव लड़ने से इनकार किया। लेकिन दूसरा उपचुनाव जो पछाद में हुआ उसमें हमने अपनी ज़बरदस्त उपस्थिति दर्ज की। हम बहुत कम मतों से हारे। हिमाचल में तीन वर्षों के लिए सरकार है, दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। पूरा धन बल का इन्होंने जो है प्रयोग किया, मुख्यमंत्री वहाँ बैठे रहे, मंत्री वहाँ बैठे रहे, उसके बावजूद भी जो है हम वहाँ बहुत कम मतों से जो है चुनाव हारे। ये विजय की दिशा में हमारा पहला कदम
राठौर साहब, एक सवाल ये भी है कि बीते दिनों में आप दिल्ली गए, मुकेश अग्निहोत्री जो कि सीएलपी लीडर हैं वो दिल्ली गए, उसके बाद ये बड़ा फैसला जो हाईकमान ने यहाँ पर लिया। लेकिन इन दिनों में कुछ और बड़े नेता जो हैं, जैसे ठाकुर कौल सिंह की अगर बात करें, पूर्व में अध्यक्ष भी रहे हैं CONGRESS कमेटी के, आशा कुमारी की बात करें, अलग-अलग समय पे सब लोग अब दिल्ली जा रहे हैं। पिछले कल की बात करें तो ठाकुर रामलाल को भी जब ये बड़ा फैसला लिया गया उसके बाद ठाकुर रामलाल जो है वो भी दिल्ली गए हैं। क्या इशारा मायने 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 क्या निकालें इसके?
है। देखिए, अगर कोई अखिल भारतीय CONGRESS कमेटी के कार्यालय में जाता है तो क्या गलत बात है? हमारे जो पार्टी के बड़े नेता हैं या कार्यकर्ता हैं वो दिल्ली जाकर अगर बड़े नेताओं से मिलते हैं, बात करते हैं, तो इसमें कोई बुरा नहीं, बुराई नहीं।
लेकिन राठौर साहब, सवाल ये है कि वो इसी समय में सबको अलग-अलग बुलाया जा रहा है, सब लोग अलग-अलग जा रहे हैं। क्या अध्यक्ष पद को लेकर भी अब इस पर कोई बड़ा फैसला आ सकता है या आपके ऊपर ही सहमति जो है अभी तक बनी?
देखिए, एक बात मैं स्पष्ट कहना चाहता हूँ कि मैं किसी पे कोई संदेह नहीं करता। जितने लोग पार्टी के नेता हैं मैंने सबके साथ काम किया। और सबसे बड़ी बात मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर श्रीमती सोनिया गांधी ने ये फैसला लिया कि पार्टी अध्यक्ष को छोड़ के बाकी सारी इकाइयाँ भंग की, तो एक संदेश जो है पूरा उन्होंने दिया कि उनको मेरी कार्य प्रणाली पे विश्वास है, इसलिए जो है उन्होंने मुझे यथावत रख के जो है बाकी इकाइयाँ भंग की। बाकी रही दिल्ली जाने की बात, उसमें मुझे न किसी पे संदेह है, अगर कोई जाता है मैं उसका स्वागत करता हूँ।
अच्छा, ये बताइए कि अब नई कार्यकारिणी का गठन कब तक हो जाएगा और क्या किन लोगों को तरजीह मिलेगी, क्योंकि पिछले सात साल की जो कार्यकारिणी बनी थी वो तो अब भंग कर दी गई, इसके बाद अब आगे क्या होना है?
देखिए, अब पिछले कल तो कार्यकारिणी भंग हुई, अब थोड़ा समय तो लगेगा।
कितना समय चाहिए आप?
अभी अभी समय लगेगा क्योंकि ब्लॉक, जिला, राज्य स्तर की इकाइयाँ भंग हुई है, अब एकदम नहीं हो सकती, क्योंकि अगर ये सारी इकाइयाँ भंग हुई हैं तो मुझे फैसला लेने के लिए जो है पार्टी के वरिष्ठ नेताओं से मैं चर्चा करूंगा, अपने साथियों से चर्चा करूंगा और संगठन के उन तमाम लोगों को जो ज़मीनी स्तर पे काम कर रहे हैं उन पे भी मैं नज़र रखे हूँ। कम से कम हम आने वाले समय में जब पुनर्गठन करें, जहाँ हम वरिष्ठ लोगों को भी उसमें जगह दें, वहाँ हम ऐसे ऊर्जावान कार्यकर्ताओं को जगह देने का प्रयास करें जो आने वाले समय में तीन वर्षों में सड़क में आकर भारतीय जनता पार्टी से जंग लड़ने की जो है क्षमता रखते हों। इसके लिए मुझे समय चाहिए।
एक सवाल और है जहन में, जो चर्चा का विषय भी है और लोग भी जानना चाहते हैं, जनता भी जानना चाहती है कि HIMACHALPARDESH में जिस तरह से कार्यकारिणी का जो भंग हुई है, सभी लोगों को हटा दिया गया, सिर्फ आप ही इकलौते हैं अब जो अध्यक्ष पद पर कायम रहेंगे, क्या कारण मानते हैं क्यों हटाया होगा और इसका फ़ायदा जो है वो क्या मिलने वाला है?
देखिए, ये आप घुमा फिरा के फिर से उसी प्रश्न पे आ गए। मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि पार्टी में जो हमारी राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, जब से वो बनी है, वो बड़े बड़े फैसले राज्यों में ले रही हैं। उनको फैसले लेने का हक है। उन्होंने जो यहाँ फैसला लिया वो उन्होंने सोच समझ के लिया होगा। हमारी जो प्रभारी हैं हिमाचल में, वो अभी पूरे के पूरे जो भी प्रोटेस्ट मार्च थे उसमें सारी जगह साथ थी, पूरे दौरे उन्होंने प्रदेश के किए, उनका भी फीडबैक रहा होगा और जो ये फैसला लिया निश्चित तौर पे ये पार्टी की बेहतरी के लिए लिया गया जो है निर्णय।
आने वाले समय में आप क्या देखते हैं, आप CONGRESS पार्टी अब किस तरह से आप संगठित करेंगे, क्योंकि लंबा समय अब आपको भी हो चुका है, दो चुनाव आपने भी देख लिए हैं, अब आगे जो है वो क्या स्ट्रेटजी है, क्या रणनीति है?
देखिए, अभी केवल दस महीने हुए, एक साल भी नहीं हुआ। जहाँ तक आने वाले समय की बात है, अभी हमने ट्रेलर दिखाया, जो ये धरना प्रदर्शन हुए, जिस ढंग से CONGRESS पार्टी के कार्यकर्ता उमड़ के आए, ये ट्रेलर था। और आप देखेंगे कि मैं फ्रंट से लड़ने में विश्वास रखता हूँ, मैं किसी के कंधे पे बंदूक चला के लड़ाई नहीं लड़ता और निश्चित तौर पे मैं आने वाली जो लड़ाई है मैं अगुवाई करूँगा और भारतीय जनता पार्टी को हम दिखाएंगे कि विपक्ष कैसे होता है, क्योंकि कहा जाता है कि CONGRESS पार्टी जो है सरकार बड़ी अच्छी तरह चलाती है, विपक्ष में कहीं ना कहीं जो है हम पीछे रहते हैं। विपक्ष की भूमिका भी हम बड़े जोर ढंग से जो है निभाने वाले हैं।
चलिए, हमसे बातचीत करने के लिए शुक्रिया। तो ये थे KULDEEP_RATHORE जो कि प्रदेश अध्यक्ष हैं CONGRESS कमेटी के। इनका साफ तौर पर कहना है कि आने वाले समय में जिस तरह से अभी कार्यकारिणी भंग हुई है और नई कार्यकारिणी का गठन किया जाएगा, सबको एक साथ मिलकर जो है वो साथ लेकर इस पार्टी में अब आगे लाया जाएगा। सब बड़े जितने वरिष्ठ लोग हैं, नेता हैं, उनसे बातचीत करके ही नई कार्यकारिणी का गठन किया जाएगा। अपने सहयोगी गजेंद्र के साथ विकास शर्मा, JANTA TV, शिमला।